हाय व्हाट्सअप गाइस, मैं हूं Rimta and welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ PenunggangAgama का पार्ट टू, जो कि आया था 2021 में और I am D B पे इसकी रेटिंग 5.4 की है। So without wasting any time let's get into the horror story right of this movie. कहानी की शुरुआत कट सीन से होती है। दोस्तों अगर आपने इसका पार्ट वन नहीं देखा है तो पहले आप उसे देख लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस रात ऐना सारा का पीछा करती है जो सारा के बैम्बू बूथ में अकेली खड़ी थी। सारा अपनी माँ को आते देख वहाँ से भाग जाती है और उसका पीछा करते हुए वहाँ ऐना आती है। ऐना को महसूस होता है कि उसके पीछे कोई है और ऐना को तोकाजी हॉन्ट करता है और तभी तोकाजी ऐना से कहता है कि उसका पति मर गया है। और जब ऐना ऊपर देखती है तो आमिर के गले में फांसी लगी होती है और उसकी लाश लटकी होती है। और तभी ऐना बुरे सपने से जागती है और आमिर महसूस करता है कि उसकी पत्नी कई बार एक ही बुरा सपना देख रही है। ऐना ये बात आमिर को बताती है जो उसने सपने में देखा था। वो सपना उसे हुदा से किए हुए अपने वादे की याद दिलाता है और यहाँ से मूवी स्टार्ट होती है। यहाँ हमें पता लगता है कि आमिर ने एक छोटे बच्चे की मदद की थी जिसे भूत दिखा करते थे और उस बच्चे के माता-पिता आमिर को उस्ताद बुलाते हैं और उसे थैंक यू के रूप में कुछ पैसे देते हैं। आमिर उन पैसों को लेने से पहले तो हिचकता है, लेकिन फिर आमिर उन्हें रख लेता है। जिसके बाद आमिर के पास सुफियान नाम का एक आदमी आता है जिसे जंगल से होके गुजरने के बाद जिन्स दिख रहे थे, जिस पे आमिर उसे एक फॉर्म फिल करने के लिए कहता है जिसमें कुछ सवालों के जवाब सुफियान को देने थे। और उन जवाबों से आमिर को ये पता लगता है कि सुफियान को मेंटल इलनेस है। दूसरी तरफ हम एक फादर को देखते हैं जिनका नाम है माइकल। हम देखते हैं कि वो कहीं जा रहे होते हैं जब उनके पीछे हम दो शैतानों को खड़ा देखते हैं। दोस्तों आमिर के माता-पिता उमरा पे निकल गए थे, जिसके बाद वो हनीमून पे जाने वाले थे। और यही बात ऐना आमिर से पूछती है कि वो लोग हनीमून पे कब जाएंगे और आमिर बताता है कि वो इसके लिए पैसे सेव कर रहा है। जिसके बाद हम देखते हैं कि हाफिज ने आमिर को ये आइडिया दिया था कि वो एक सोशल मीडिया पेज बनाए ताकि वो लोग ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकें और उनकी मदद कर सकें, लेकिन ऐना को ये सही नहीं लगता। तभी आमिर के पास मुनीरा नाम की औरत का कॉल आता है जिसका पति पोजेस्ड था। तभी वहाँ आमिर पहुँचता है और अंदर जाते ही लाइट चली जाती है और वो पोजेस्ड आदमी आमिर पे अटैक कर देता है और उसके अंदर का जिन आमिर से कहता है कि उसका समय आने वाला है। जिसके बाद आमिर उस जिन को उस आदमी की बॉडी से निकाल देता है, जिसके बदले में मुनीरा आमिर को कुछ पैसे देती है और आमिर उन्हें रख लेता है। जिस पे ऐना पूछती है कि आमिर ने उससे क्यों नहीं पूछा कि क्या मुनीरा वाकई ही वो पैसे देना चाहती है, जिस पे आमिर कहता है कि वो भूल गया था।
जिसके बाद हम देखते हैं कि आमिर जॉब करके वापस आ रहा होता है, तभी उसे अपने पीछे किसी के होने का एहसास होता है और उसके पीछे कोई खड़ा था। और जब आमिर उसका कपड़ा हटाता है तो वहाँ कोई भी नहीं था और ये सपना आमिर देख रहा था। जिसके बाद हमें ये पता लगता है कि आमिर अब फेमस हो गया था क्योंकि उसका आर्टिकल निकला था। अगले सीन में हम ऐना को देखते हैं जो बच्चों को अपने घर पे पढ़ा रही होती है और उन्हीं में से एक स्टूडेंट हानिम अपने घर जा रही होती है जब उसे हुदा दिखती है, जिसे देखकर हानिम डर जाती है। दोस्तों, अब लोग आमिर को मदद के बदले पैसे देने लगे थे जिसे आमिर रख लिया करता था और अब आमिर महंगी चीजें खरीदने लगा था। एक रात हम हुदा को आमिर के घर के सामने खड़ा हुआ देखते हैं जो एक मरे हुए कौवे को आमिर के घर की तरफ फेंक देती है। अगले दिन हम देखते हैं कि आमिर के घर पुलिस आती है और हानिम के बारे में पूछती है। तब ऐना को ये पता लगता है कि ऐना के पढ़ाने के बाद जब वो अपने घर जा रही थी, हानिम तब से लापता है। इधर ऑफिस में हाफिज आमिर को बताता है कि हुदा को उस जगह वापस देखा गया था और वो लौट आई है। हाफिज आमिर को सावधान रहने के लिए कहता है, लेकिन आमिर का किसी के साथ अपॉइंटमेंट था जिसे आमिर को हील करना था और आमिर अब जॉब छोड़कर लोगों को हील करने चला जाता है। लोगों को हील करना ये काम उसने एज अ पार्ट टाइम चुना था, लेकिन अब आमिर उसे फुल टाइम कर रहा था। उसी रात हम सारा को देखते हैं जिसे पेड़ पे कोई दिखता है और यहाँ हमें पता लगता है कि सारा को घोस्ट दिखने लगे हैं, लेकिन ऐना उसे अंदर ले आती है और सारा से कहती है कि वो सोने चली जाए। तभी ऐना को हुदा उसके घर में ही दिखती है, जिसके बाद ऐना हुदा का पीछा करती है और एक रूम में चली जाती है जहाँ का दरवाजा अपने आप बंद हो जाता है और ऐना को कुछ विस्परिंग सुनाई देती है। तभी वहाँ आमिर आता है और ऐना को संभालता है। ऐना यहाँ आमिर को बताती है कि वहाँ कुछ गड़बड़ है और उसकी स्टूडेंट हानिम भी लापता हो गई है। अगली सुबह हम देखते हैं कि हानिम के माता-पिता ऐना के पास मदद मांगने के लिए आते हैं ताकि आमिर उनकी बच्ची को ढूंढने में मदद कर सके। यहाँ हमें पता लगता है कि हानिम तीन दिन से लापता है और पुलिस को कोई भी जानकारी नहीं मिली है, जिसपे हम देखते हैं कि आमिर बहुत रूडली उन्हें जवाब देता है और कहता है कि अगर उसे कुछ पता चलेगा तो वो ऐना को बता देगा और इस वक्त उसे कुछ काम है। जिसके बाद आमिर वहां से चला जाता है। हम देखते हैं कि आमिर एक घर पे आया होता है जहां उसे एक औरत मिलती है और वो उसे अपनी ग्रैंडफादर तक ले जाती है। वो बूढ़ा आदमी आमिर को बताता है कि उसकी पोती को घर में अजीब चीजें दिखती हैं, जिस पे आमिर ये कहता है कि वहाँ चोर हो सकते हैं। जिस पे वो बूढ़ा आदमी आमिर को कुछ पैसे देता है और कहता है कि सिर्फ आमिर ही उसकी मदद कर सकता है और आमिर उन पैसों को रख लेता है और उन पैसों को लेके आमिर काफी खुश था और ये बात वो ऐना को बताता है। लेकिन ऐना आमिर से पूछती है कि क्या उसने हानिम का पता लगाया, लेकिन आमिर कहता है कि हानिम गायब हुई है, वो कोई पजेस्ड नहीं है और पुलिस उसको ढूंढ लेगी।
लेकिन ऐना को लगता है कि हानिम पे जादू किया गया है और वो आमिर से उसके घर जाके चेक करने के लिए कहती है, लेकिन आमिर कहता है कि वो बिजी है। और अब आमिर और ऐना के बीच में बहस हो जाती है, क्योंकि अब आमिर सिर्फ पैसों के लिए काम करने लगा था और उन लोगों को नजरअंदाज कर देता था जिन्हें वाकई मदद की जरूरत है। तब आमिर कहता है कि वो कल जाके हानिम के पिता से बात कर लेगा। अगले दिन आमिर हानिम के पिता से बात करने जाता है, जब वो वहाँ फादर माइकल को देखता है और फादर माइकल हानिम के पिता से कहते हैं कि वो हानिम को ढूंढ लेंगे। ये देख के आमिर को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता कि हानिम का पिता एक फादर से हेल्प ले रहा है और वो हानिम के पिता से कहता है कि उसने फादर की मदद क्यों ली, जिस पे हानिम के पिता कहते हैं कि उन्होंने फादर की मदद नहीं ली बल्कि फादर माइकल खुद मदद करने के लिए आए थे। अगले सीन में हम देखते हैं कि फादर माइकल हानिम का मिसिंग पोस्टर चर्च के लोगों में बांट रहे होते हैं ताकि अगर किसी को हानिम का पता लगे तो वो उन्हें बता दे। तभी वहाँ आमिर आता है और फादर माइकल से कहता है कि हानिम के माता-पिता ने उससे मदद मांगी थी, जिस पे आमिर फादर से कहता है कि वो बीच में ना पड़े और ये कहने के बाद वो वहाँ से चला जाता है। इसके बाद हम देखते हैं कि सारा को हानिम का विजन आता है, जिसमें हानिम सारा से कहती है कि वो उस जगह से भाग नहीं सकती और वहीं पीछे तोकाजी खड़ा होता है। ये सपना देख के डर के मारे सारा उठ जाती है और अपनी माँ को सब कुछ बताती है कि तोकाजी ने हानिम को किडनैप किया है। दोस्तों, जाहिर सी बात है कि सारा सपने के जरिए हानिम तक पहुंच गई थी क्योंकि सारा के पास ऐसी एबिलिटी थी। अब ये बात ऐना आमिर को बताती है कि सारा के पास ऐसी एबिलिटी है। ये सुन के आमिर को ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता क्योंकि वो नहीं चाहता है कि वो ये सब पुलिस को बताए जिससे पुलिस उस पर हंसे। और आमिर ऐना को बताता है कि वो आज हानिम के माता-पिता से मिला था और उनको देख के ऐसा नहीं लगा कि उन पे जादू किया गया है और उसने इमाम से बात कर ली है और कल सारे लोग हानिम को ढूंढने के लिए जंगल में जाएंगे। आमिर ऐना से कहता है कि तोकाजी मर चुका है, लेकिन ऐना तब आमिर को याद दिलाती है कि उसकी वाइफ हुदा अभी भी जिंदा है। अगले दिन हम देखते हैं कि सभी लोग हानिम को ढूंढने के लिए जंगल में जाते हैं और एक आदमी इन लोग को आके बताता है कि किसी को हानिम का बैग मिला है और हम देखते हैं कि हानिम का बैग फादर माइकल को मिला था और वह इमाम से कहते हैं कि इन्हें उस तरफ जाके हानिम को ढूंढना चाहिए, लेकिन आमिर फादर को वहां देख के बिल्कुल भी खुश नहीं था। यहाँ हम देखते हैं कि आमिर काफी बुरी तरह से फादर से बात करता है। तब इमाम कहते हैं कि कुछ लोग आमिर के साथ दूसरी तरफ जाएं और बाकी लोग फादर के साथ, लेकिन इतना ढूंढने के बाद भी इन्हें हानिम नहीं मिलती। अब आमिर वापस उस बूढ़े आदमी के घर पे आता है तो वो बूढ़ा आदमी आमिर को बताता है कि जब से आमिर उनके घर आया है तब से उन लोगों को किसी भी बुरी चीज़ का एहसास अपने घर में नहीं हुआ।
और वो आमिर को खाना ऑफर करता है। तब उस बूढ़े आदमी की पोती आमिर को बताती है कि वहाँ फादर माइकल आए थे, जिन्होंने आमिर के बारे में बुरा भला कहा था, लेकिन इन लोगों ने फादर की बात पे विश्वास नहीं किया। अब आमिर को लगने लगा था कि फादर माइकल ने हानिम को किडनैप कर लिया है ताकि फादर माइकल हानिम को बाद में ढूंढने का नाटक करें और सबके सामने हीरो बन जाएं, ताकि वो आमिर का नाम खराब कर सकें। लेकिन ऐना को ऐसा नहीं लगता। ऐना अभी तक सब कुछ देखती आ रही थी और अब वो आमिर से सीधे बोलती है कि आमिर अब तोकाजी जैसा बन चुका है और वो लोगों की मदद के बदले उनसे पैसे लेता है और सिर्फ उन्हीं की मदद करता है जो उसे पैसे दे सकते हैं। और गुस्से में आके ऐना आमिर की वॉच को तोड़ देती है जो आमिर ने उन पैसों से खरीदी थी। ये देखकर आमिर ऐना को थप्पड़ मार देता है और ऐना रोते हुए वहां से चली जाती है। जिसके बाद हमें पता लगता है कि आमिर वापस किसी को हील करने जाने वाला था और वो हाफिज की मदद मांगता है, लेकिन हाफिज मना कर देता है और कहता है कि उन्हें अपनी जॉब करनी चाहिए। जिस पे आमिर हाफिज से भी ये कह देता है कि वो आमिर से जलता है और ये कह के वो वहाँ से चला जाता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि हानिम के पिता का कॉल आमिर के पास आता है और वो बताता है कि उसकी वाइफ बेहोश हो गई है और आमिर उसे एक बार आके देखे, जिस पे आमिर मान जाता है। आमिर जब हानिम के घर की तरफ जा रहा होता है तभी फादर उसे आके रोकते हैं क्योंकि उन्हें एक पेपर मिला था जिसमें लिखा था कि मुझसे मत उलझो और नीचे आमिर का नाम लिखा था, लेकिन आमिर को इसके बारे में कुछ भी नहीं पता था और आमिर फादर पे बुरी तरह चिल्लाता है, जिस पे फादर कहते हैं कि उन्हें बात करने की जरूरत है, लेकिन आमिर उनकी एक नहीं सुनता और वहां से चला जाता है। आमिर जब हानिम के घर पहुंचता है तो हानिम के पिता आमिर को अंदर बुलाते हैं। तभी आमिर को उसी बूढ़े आदमी की पोती का कॉल आता है जो मदद के लिए उसे घर बुलाती है और आमिर हानिम की वाइफ को छोड़कर उस बूढ़े आदमी के घर चला जाता है। यहाँ साफ दिख रहा था कि आमिर अब अपने आप को ऊंचा समझने लगा था। हमें पता लगता है कि वो बूढ़ा आदमी एकदम से चिल्लाया, जिसके बाद वो एकदम शांत हो गया और अब उसकी पोती को लगता है कि उसके ग्रैंडपा मर चुके हैं और अब उस आदमी की पोती आमिर से हेल्प करने के लिए कहती है क्योंकि वो अकेले नहीं रह सकती और वो आमिर से कहती है कि वो उससे शादी कर ले और उसके पास जितने भी पैसे हैं वो सब आमिर को दे देगी। ये कह के वो आमिर को गले लगाती है और यहाँ आता है सबसे बड़ा ट्विस्ट, जब आमिर सीधे हुदा के पास पहुंच जाता है क्योंकि हुदा बहुत लंबे वक्त से आमिर का इंतजार कर रही थी कि वो उसके जाल में फंस जाए। जी हाँ दोस्तों, ये सब हुदा का एक जाल था। दरअसल आमिर जिस बूढ़े आदमी के घर आया था वो बूढ़े आदमी का घर नहीं बल्कि हुदा की जगह थी। उसको हुदा की शक्ल में उस बूढ़े आदमी की पोती दिख रही थी क्योंकि हुदा ने आमिर पे जादू किया था। और जो खाना आमिर ने उस बूढ़े आदमी के घर पे खाया था, दरअसल वो खाना नहीं बल्कि कीड़े मकोड़े थे जो हुदा ने ही आमिर को खाने के लिए दिए थे। और आमिर को हुदा की चाल का पता इसीलिए नहीं लगा क्योंकि आमिर का विश्वास डगमगा गया था और वो पैसों के पीछे पड़ गया था। इधर सारा ऐना को बताती है कि आमिर मुसीबत में है क्योंकि सारा ने ऐसा विजन में देखा था अब जब ऐना उस चेक को देखने जाती है जो कि उस बूढ़े आदमी ने दिया था, तो दरअसल वो कोई चेक नहीं बल्कि एक पत्ती थी। हम देखते हैं कि हुदा ने ही हानिम को किडनैप किया था और अब वो हानिम को जान से मारने वाली थी। तभी फादर माइकल पीछे से आके हुदा के सर पे वार करके उसे बेहोश कर देते हैं और कॉल करके एम्बुलेंस बुलाते हैं। तभी हुदा फादर के सर पे वार कर देती है। आमिर के कुछ भी पता ना लगने के बाद ऐना हाफिज से मदद मांगती है और अब ऐना, हाफिज और सारा उसी जगह पर आते हैं क्योंकि हाफिज ने आमिर के फोन को ट्रैक कर लिया था। तभी सारा को आमिर का विजन आता है और वो ऐना को बताती है कि आमिर उस घर के अंदर है। हम देखते हैं कि हुदा ने आमिर को दूसरी दुनिया में पहुंचा दिया था जहां उसे सारा और हानिम दिखते हैं। तभी वहां तोकाजी आता है और वो आमिर का गला दबाना शुरू कर देता है, जिसके बाद वो सारा को ऊपर हवा में उठा देता है और एक तरफ फेंक देता है। और इधर असली दुनिया में सारा के मुंह से खून निकलने लगता है। ऐना सारा को जगाने की बहुत कोशिश करती है लेकिन सारा नहीं जागती और ऐना आमिर को बचाने के लिए घर के अंदर चली जाती है और हाफिज से पुलिस बुलाने के लिए कहती है। अंदर जाके ऐना को आमिर, हानिम और फादर माइकल दिखते हैं। उधर दूसरी दुनिया में आमिर अपनी बेटी को बचाने के लिए मदद के लिए पुकारता है, लेकिन उसकी मदद कोई नहीं करने वाला था। तभी हम देखते हैं कि तोकाजी आमिर से कहता है कि उसे उसके साथ एक डील करनी होगी, या तो वो हानिम को मार दे और सारा को बचा ले, या फिर वो सारा की जान लेके हानिम को बचा ले। दोस्तों दरअसल वो तोकाजी नहीं था, दरअसल वो एक शैतान था जो आमिर से ये सब करने के लिए कह रहा था। असली दुनिया में हम देखते हैं कि हुदा ऐना को मारने के लिए उसकी तरफ बढ़ती है और कहती है कि ऐना ने अपना प्रॉमिस तोड़ दिया, जिस पे ऐना हुदा से माफी मांगती है। आना हुदा से कहती है कि अभी भी देर नहीं हुई है और भगवान हुदा के कर्मों के लिए उसे माफ कर देंगे, लेकिन हुदा कहती है कि बहुत देर हो चुकी है, उसे माफी नहीं मिलेगी। जिस पे ऐना हुदा से कहती है कि गॉड अभी भी हमसे प्यार करता है और वो ज़रूर हमें माफ़ कर देंगे। इधर वो शैतान आमिर से कहता है कि अगर वो हानिम को मार दे तो वो वापस फेमस उस्ताद बन सकता है और उसकी सारी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। इधर ऐना हुदा से माफ़ी मांगती है कि उसकी वजह से हुदा को ये सब झेलना पड़ा। हम देखते हैं कि आमिर उस दुनिया में हानिम को मार नहीं पाता, तो वो शैतान आमिर से कहता है कि वो कमज़ोर है और अब वो आमिर को मारना शुरू करता है और असली दुनिया में आमिर के मुंह से खून निकलने लगता है। ऐना आमिर को जगाने की बहुत कोशिश करती है लेकिन आमिर नहीं जागता। उधर दूसरी दुनिया में आमिर गॉड से मदद मांगता है। असली दुनिया में ऐना हुदा से मदद मांगती है और हुदा इशारे में बताती है कि ऐना को डेविल की वर्शिप की जगह तोड़नी होगी। इधर शैतान आमिर को तड़पाए जा रहा था और इधर असली दुनिया में ऐना शैतान की मूर्ति और उसकी वर्शिप की जगह तोड़ देती है, जिससे वो शैतान खत्म हो जाता है और आमिर, सारा और हानिम असली दुनिया में लौट आते हैं और ऐना हुदा को गले लगा लेती है। हुदा भी ऐना के साथ ऐसा करना नहीं चाहती थी, लेकिन वो अपने पति की मौत से काफी दुखी थी।
और दोस्तों अब ये रिवेंज खत्म हो गया था। अगले सीन में हम आमिर के परिवार को दुआ करते हुए देखते हैं और आमिर ऐना से माफी मांगता है क्योंकि आमिर बदल गया था, लेकिन ऐना हमेशा आमिर के साथ खड़ी रही। आमिर को भी अपनी गलती का एहसास हो गया था और अब वो वही आमिर बन गया था जो वो पहले था। इसके बाद हम फादर माइकल और आमिर को एक साथ देखते हैं, जहां आमिर ने फादर माइकल को बुलाया था और आमिर फादर से सॉरी कहता है, जिस पे फादर माइकल कहते हैं कि अब वो खुश हैं क्योंकि उन्होंने एक नया दोस्त पा लिया है। जिसके बाद हम दोनों को हंसते हुए देखते हैं और बस ये मूवी यहीं एंड हो जाती है। तो दोस्तों ये था मेरा movie explanation Malaysian horror movie PenunggangAgama के पार्ट टू को लेकर। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा। अगर अभी भी आपके कुछ सवाल हैं तो आप जानते हैं कि आप मुझसे comment सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। मैं मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए। Stay safe, keep hunting, lots of love.